आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको फेसबुक पर इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है Can't Connect Tap To Retry, तो इसे कैसे ठीक करें। तो इसके लिए फेसबुक ऐप से बाहर आइए, उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए, उसके बाद नीचे आइए और नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स, ऐप्स ऑप्शन पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा मैनेज ऐप्स, या फिर आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट के नाम से हो सकता है। तो जैसे कि हमारे फ़ोन में है मैनेज ऐप्स के नाम से, तो इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। अब यहाँ पर नीचे आइए, नीचे आकर आपको मिलेगा फेसबुक, फेसबुक पे क्लिक करिए। उसके बाद ये वाला पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर आने का दूसरा तरीका है फेसबुक के आइकन पर यानी कि लोगो पे एक से दो सेकंड तक क्लिक करके रखिए। उसके बाद आएगा ऐप इन्फो, इस पे क्लिक करिए और इस तरीके से यहाँ पर आप आ सकते हैं। अब उसके बाद आपको मिलेगा फोर्स स्टॉप, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए। अब ऊपर आपको मिलेगा स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद क्लियर कैचे का एक ऑप्शन आएगा, अगर नहीं आएगा तो नीचे क्लियर डेटा आपको मिलेगा, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा क्लियर कैचे, इस पे क्लिक करिए और ओके पे क्लिक करिए। उसके बाद बैक आइए और नीचे आइए। उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पर आएगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, इस पे क्लिक करिए। और अगर आपका वाईफाई मोबाइल डेटा दोनों ऑप्शन चालू नहीं है तो यहाँ से क्लिक करके दोनों ऑप्शन चालू करिए, उसके बाद ओके करिए। और अब यहाँ पर अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड को ऑन करिए, उसके बाद इसे बंद करिए और अब फ़ोन में नेट चालू करिए। उसके बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी बंद करके चालू करिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद फेसबुक ऐप को ओपन करिए और अब यहाँ पर आपको can't connect tap to retry प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी तो यहाँ पर आपको ये जो क्लियर डेटा मिलेगा स्टोरेज में, तो इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके करिए। ये करने से आपकी आईडी लॉग आउट हो जाएगी फेसबुक से, तो आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। तो फिर से लॉगिन करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।